अजे दादा और सर्व मैं आपको बहुत आधर पुर्वक प्रणाम करते हैं। मेरा प्रणाम स्विकार करें। हाँ अपला सर्व मराथी भाषी कान सटी एक अत्यंत अभिमाना तक्षन है। मराथी ही भाषा केवल सम्वादाने साधुन नसुनती अपली साउस्कृती परंपरा आणी इतिहसा से जतन करना ली एक अन्मोल संपत्या है। अनेक शतकान चा सम्रुद्ध वार्षा असलेला या भाषेला अभिजात दर्जा मिल्डे मन्जे तीचा महान तेची आणी महत्वाची अधिक्रत माननेता है। या भाषेला घडविनान जाननी योगदान दिला त्या सर्व महान साइत्तेक कवी लेखक विद्वान त्याना आज आपन सन्मान देतो होत। त्यानचा अथक परिश्रवा बोले आज बराठी भाषे ने अभी जातेचा हा गवरों मिलावला है। आता अपल्यावर जबाब दर्या है कि या भाषेचा सन्मान राखतीचा प्रसार आणी विकास करनेचे कार्य आपन साथ त्याने करावे। भाषेशी सब्रुदता आणी सुन्दरता पुढिल पिढ्या परिंतो पोचरुनेचे कार्य आपने करतव्या है। अपला सर्वान आईतिया सी ख्षाना बदल पुन्दा एकदा धन्यवाद करते है। कि या विश्या तुन दूसरे विश्या जाओ का। जाले ताय सचिन लाड़का बढ़नींची 15 रुपए मैं हिंदी ब्यां बात करूँ। चलेगा माराची तो आती है मुझे। माराची तो पंते प्रधान जी को मुश्किल होती है। मुश्किल होती है ना। लाड़का बढ़नी ना जे 15 रुपए तुम्हें दीलेले आये त। त्यांची व्यथा अंचनची खुशी। शी माजश्वा आनी कुणाला करणान नही। हेजर काम सत्य चालीस साली कुणी केला असत। 15 रुपए मेलाले असते। सर्मी दोन मेला जेवले असते हैं। सकाचा जेवन सन्या का सटी जपुन ठेवलन असत। मैंने खाना संभाल के रखना सीखा था क्योंके मैं दुपएर को खाना नहीं खा सकती थी। जब हजबन आते थे दोनों मिलके हम खाते थे। उतना ही खाना मेरे पास होता था। इसलिए मुझे लगता है कि ये पंदरासु रुपए पंदरा आजकल के जबान में सीयार जैसे लाखों रुपए जैसे बाते होती हैं। पंदरासु रुपए जिन लड़कियों के पास औरोंतों के पास पैसा नहीं है। उनके लिए बहुत बहुत अच्छा काम आप लोगों ने किया है। मैं आप लोगों को उसका धन्यवाद देती हूं क्योंकि मैं इस खालत सी गुजरी हूं। मैं संगीत में हूं लेकिन मैं गुरुही नहीं हूं। मैं घर संबालती हूं, खाना बनाती हूं। आप स्वाए तो कप्रेधुला जूए, बर्तन मनवाली, सब मैं काम करती हूं औरतों का जो होता है। तीन बच्चों को बड़ा करना, सारा परिवार संभालना, बोसले परिवार सब संभालना मैंने। इस संसार में काम करते-करते, घर देखते-देखते, बच्चे देखते-देखते, मैं कभी नाइन्टी टूएड्स की हो गई, मुझे पता ही नहीं लगा। 29 साल के आज मैं हूँ, मैंने यही सिखा था कि रुष्चों की सूटी खा लेना, नमत नहीं है तो नमत के बगएर खाना, लेकिन किसी के सामने हाथ नहीं फैलाना, यह मेरा मंत्र था, गुरु मंत्र था, और मैंने वैसे ही किया। मैं इतना बड़ा भारत है, इतना बड़ा भारत है, इतनी इतनी भाशाएं हैं, हर तीन सो माइल जाओ तो भाशा बदलती है, कपड़े बदलते हैं, खाना बदलता है, वो सब हमारी हैं, हमारे संस्कृति के हैं, हमारे लोग हैं वो सब, इसलिए मैं किसी भाशा से वो नही हमेशा पढ़ा है तो मुझे एसा लगता है कि हरेक भाशा को सब को मान मिलना चाहिए संदमान मिलना चाहिए आज मुझे मेरे मराठी को मिला है इसलिए मैं बहुत खुश हूं मेरा घर संबालते-संबालते, मुझे राजकारन नहीं समझी, वाला इतना बड़ा भारत, अपैसे संबालते हो? आप कैसे सम्भालते हो हम तो नहीं हमारा घर भी नहीं सम्भाल पाते लेकिन आप आपने हमारी बेहनों को राशन गैस लाइट, पानी, घर सब मतलब बिना मुल्ले के करके दिये हैं कि इतनी खुशी की बात है कि हुरी के घर में आज खाना बन रहा है दिया जल रहा है यह सब आप दिखिया है और मैं आपसे उमर में बड़ी हूँ ब्याटनों साल की हूँ मैं आपको बहुत बहुत आशिरवात देती हूँ क्या आप ऐसे ही करते रहें और हमारा जो हिंदुस्तान है वो इसी तरह आपके हाथ में रहे और चलता रहे और हमारे जो ये बैशे हुए सब मानने वर जो हैं वो ऐसे ही काम करते रहें सिंदे साब सब आप लोग काम करते रहें मेरे को भाशन देनी के आदत नहीं है लेकिन मैं आज इतना ही कोँगी के मागे उभा मंगेश पुढ़े उभा मंगेश मागे उभा मंगेश पुढ़े उभा मंगेश माझा कड़े देव माधा पाहत आहे माझा करे देव माधा पाहत आहे मागे उभा मंगेश पुढ़े उभा मंगेश मागे उभा मंगेश पुढ़े उभा मंगेश जय भारत, जय महाराष्ट्रा, जय भारत